आज मैं आपको कोंकणी स्टाइल में surmai machali ka salan बनाना बताऊंगी और इसके लिए हम कोई भी बाहर के मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ये सालन खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो ये मैंने आधा किलो surmai machali ली है और मछली को अच्छी तरह से धो लिया है। इसमें क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, क्वार्टर टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और सारे मसालों को हल्के हाथ से मछली में मिक्स कर लेंगे। अब ये मैंने 12 से 15 ड्राई कोकम को आधे घंटे पहले भीगने के लिए रख दिया था। ये आपको किसी भी किराने की दुकान पर या आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। और बिल्कुल थोड़ी सी इमली ली है, इसे भी मैंने आधे घंटे पहले भिगा दिया था। कोकम का टेस्ट भी खट्टा होता है, इसलिए इमली बिल्कुल थोड़ी ही लेना है। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे पीस कर इस्तेमाल करेंगे और छोटी प्याज को हम कट करके डालेंगे। तो मीडियम साइज़ की प्याज को बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करके मिक्सर जार में डालेंगे। इसमें 10 से 12 कलियाँ लहसुन की ऐड करेंगे, 1 इंच टुकड़ा अदरक का डालेंगे। अब इसे बिना पानी डाले पीस लेंगे और एक कटोरी में निकाल लेंगे। मिक्सर में हल्का सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लें। अब आधा कप फ्रेश नारियल यानी गीला वाला नारियल लेंगे। इसे मैंने पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है ताकि ये अच्छी तरह से पिस जाए। 2 हरी मिर्ची लेंगे, ये छोटी थी इसलिए मैंने 2 ली है, बड़ी है तो एक ले लें। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे और जो थोड़ी सी इमली भिगोई थी उसे हाथ से मसल कर पल्प निकाल लेंगे। तो ये इमली का पल्प लगभग 1 बड़ा चम्मच के बराबर है, इसे ऐड करेंगे। अब थोड़ा सा पानी डालकर इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। इस चटनी को हमें बिल्कुल अच्छी तरह से बारीक पीसना है। तो इस तरह से ये नारियल का मसाला तैयार है और इसे मैंने बिल्कुल अच्छे से बारीक पीसा है। अब लगभग एक तिहाई कप सरसों का तेल गरम करेंगे और तेल को अच्छा धुआं आने तक गरम करना है। अब बिल्कुल आराम से इसमें एक एक करके मछली के पीसेस डाल देंगे। एक साइड से मछली को 1 मिनट फ्राई करने के बाद इसे फ्लिप कर देंगे और दूसरे साइड से भी इसे सिर्फ 1 मिनट ही फ्राई करेंगे, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। फ्राई करते वक्त फ्लेम को मीडियम टू हाई पर ही रखें ताकि फ़िश ऊपर से थोड़ी सी क्रिस्पी हो जाए। इससे जब हम इसे सालन में पकाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होगी। तो सारे पीसेस को मैंने फ्राई कर लिया है। अब बचे हुए तेल में छोटी वाली प्याज को कट करके डालेंगे। थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड करेंगे और प्याज का हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो प्याज का रंग हल्का गोल्डन हो गया है। अब इसमें पिसा हुआ प्याज लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। हल्का सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे। अब 2 से 3 मिनट इस मसाले को मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। अब कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे जिसमें क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। हमने हरी मिर्ची भी डाली है इसलिए मैंने तीखी वाली लाल मिर्च नहीं डाली है। काश्मीरी मिर्च से रंग अच्छा आएगा और ये कम तेज़ होती है। 1 छोटा चम्मच जीरा पाउडर, जीरा को मैंने भूनकर पीसा है। 2 छोटा चम्मच धनिया पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक, टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। मैरिनेशन के वक्त भी नमक ऐड किया है तो उस हिसाब से नमक ऐड करें। और क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। ये होममेड गरम मसाला है, अगर आप बाजार का यूज़ कर रहे हैं तो आधा छोटा चम्मच ले लें। ड्राई मसाले डालकर 1 से 2 मिनट भूनेंगे। हर फ्राइडे रात 9 बजे मैं आपके साथ प्रॉन्स और अलग-अलग फ़िश की नई रेसिपी शेयर करूंगी। और अगर आपको मेरी फ़िश और प्रॉन्स की रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। अब ड्राई मसाले को भूनने के बाद इसमें नारियल वाला मसाला ऐड करेंगे। मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
मसाले को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें क्वार्टर कप जितना पानी ऐड करेंगे। तो मिक्सर जार में ही मैंने थोड़ा सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लिया है। पानी को इसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद इस मसाले को हमें अच्छे से भूनना है तेल अलग होने तक। तो इसे कवर करते हुए भूनेंगे और बीच बीच में इसे चलाते रहें क्योंकि नारियल तले पर जल्दी लग जाता है। तो ये मसाला बहुत ही अच्छी तरह से भुन गया है और तेल भी अलग हो रहा है। इसमें मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है, इसलिए आपको ज़्यादा तेल इसमें नहीं दिखेगा। अब इसमें भीगे हुए कोकम ऐड कर देंगे इसके पानी के ही साथ और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कोकम का एक अपना अलग ही फ्लेवर आता है जो खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और कोंकणी fish curry में कोकम डाला ही जाता है। अब आप ग्रेवी को कितना पतला रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी ऐड करें। इस fish curry की ग्रेवी थोड़ी पतली ही होती है। तो सालन की कंसिस्टेंसी को मैंने इस तरह से रखा है। अब इसमें उबाल आने देंगे और उबाल आने के बाद इसे दो मिनट उबलने दें। तो सालन में उबाल आ गया है। अब इसमें तले हुए फ़िश के पीसेस डाल देंगे। बिल्कुल हल्के हाथ से मछली को सालन में मिक्स करेंगे। मछली के सालन में इमली और कोकम का खट्टापन और जो कोकम का अपना फ्लेवर होता है, उससे सालन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब ढककर लो फ्लेम पर इसे सिर्फ़ दो मिनट पकाएँगे, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो दो मिनट हो गए हैं और फ़िश अच्छी तरह से गल गई है। फ्राई करते वक्त ही मछली 70 टू 80 परसेंट तक पक जाती है। तो अभी फ़िश अच्छी तरह से पक गई है और ओवर कुक भी नहीं हुई है। अब इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें और दिखने में मछली का सालन जितना ज़्यादा मज़ेदार लग रहा है, यकीन मानिए खाने में ये आपको उससे भी ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। इसे गर्मा गर्म रोटी या चावल के साथ खाएँ और इस तरह से कोंकणी स्टाइल में surmai fish curry ज़रूर बनाएँ, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।